तो नावालिक की आत्म हत्या है आपकी उत्पीरन से है कि मिलतु दंब का केस है फिर भी इसमें इतना बड़ा अन्याग कर दिया लोगों धनवानों ने सब श्रेया का मामला उसका केस लड़ रहे थे इस पूरे मामले में कि पॉइंट आप व्यू से इस मामले में निगेटिविटी सामने आई विपक्स बहुत मजबूत है उसकी मजबूती ही मुख्य पॉइंट बना पूरा तप्तीस ही आजमगर से मउख को ले रेज देगे आठ तारीक को तप्तीस मउख एस्पी को बेज देगे उन्हों ने धनंजय मिश्र सियो मउख नगर को दे दिया आठ ही को लिख पढ़के नव को 179 की रिपोर्ट दे दिया मुल्दिम पहले से जेल में थे उनकी जमानते 14 तारीक को सुनवाई में लगी हुई थी 14 को सिनवाई होने के पहले ही 179 की रिपोर्ट लगवा के सीजियम ने आदेश करके पूरे मामले में पहले आजमगड़ पुलिस जाच करती है और उन्हीं साक्षियों के आधार पर इन्हें जेल बेज़ती है देखे दिस नहीं मानते हैं 302 में फैयार हुई 302-201 यहां कि पुलिस जाच करते करते 306-201 में आई पकड़कर बंद की दिमांड लेकर जेल बेजी और यहां की पुलिस जाच कर रही थी उस पर भी पक्षियों का कोई दबाव काम नहीं कर रहा था इसी लिए यह तप्तीश आई जी के आदेश से सीधे मव कहुंच गया और वहां एक ही दिन में सब कुछ हो गया 179 तक की रिपोर्ट आ गई है और रहावी हो गए 14 को अजालत में बेल पर अगर बहस होती तो सारी बातें जब खुल जाती तो 179 की रिपोर्ट लगाना बड़ा मुश्किल हो जाता लोग है यह बहुत बड़ी साजिस हुई है एक गरीब के साथ न्याय का गला घोट दिया मिल करके सब ने साजिस करके बड़े अधिकारियों ने और आजमगड के यस्पी के अधीन अगर रही होती है तो यह नोवत नया तो क्योंकि आजमगड के यस्पी को लोग मताते हैं बहुत म सब्सक्राइब से सीधे मौ को भेज़ दीगी एक बिल्कुरी साजिस के तहद पर्टिकुलर आदमी कि यहां तर्टिस बेज़ी गई धनंजे मिर्स और उन्होंने एक ही दिन में सारी चीजें लिख पढ़के उनको इस तरीके से अगर इस तरीके से पुलिस काम करेगी तो बहुत मुश्किल हो जाएगा अदालत का ही भरोसा है और अदालत अब इन चीजें को कितना सीरियस लेती है लेगी ही मामला सीरियस है हमें उमेद है कि लीग हमने जो शरा दे दिया सारे पेपर से लेका मानुशने आ रहे आप जाओ वहां अपनी बाते सुनाओ इस आरी बा हमने तो उससे कहा वाई तुम खड़ा अगर रहो तो हम तुम्हारा अंद तक साथ देंगे अगर तुम्हीं कंप्रमाइज करके हट जाओगी तो हमारा रास्ता वहीं रुख जाएगा अनिसा हम आपका साथ अंद तक देंगे इसमें कहीं धनारजन आड़े हाथ नहीं आया तो यह ऐसा नहोता जो आज हुआ है और आजम गड़ कप्तान के अधीन अगर जाच रही होती तो निश्चित है कि इस तरह गला नहीं गोटा जा सकता था आज गरीबका रोल कर दुरा हाल रहा है कल से पुरे परिवार है हम पुद वहां से पूरे थी अधीर हालात देख करके पुद्रोंऑ प्राब गड़ा है ऐसे हिए परिवार उनको भी शाक लगा एक मंदार आदमी दुखी तो हो गई यहां तक सुनने में आता है कि यहां दिवानी के जहरी के जो आफिशर्स हैं उनमें भी कुछ शॉकिंग सा महोल महसूस हुआ इस चीज से कि यह क्या हो रहा है लड़ने के लिए भिन भिन तरीके की मुकर्णे लड़े हैं लेकिन इस तरह नियाए का गला घोड़ दिया जाए जैसे लगए दबा करके हर काम हो गया कोई कुछ नहीं भी गाड़ पाएगा ऐसी परिशिती पहला होगी बहुत दुखत है अत्यंत दुखत है आप देख तो रहें गांधी वाले राहुल गांधी वाले में हाई कोड़ तक जाने हैं तो कहां कितना दुखता हुई अंत में एक जगह न्याय मिला तो यहां भी मुझे लगता है न्याय मिलेगा यह मामला 305 IPC का है जिसमें आजिवन का रावास हो देश संत्रेंस का है क्योंकि बच्ची की उमर 15 साल 10 महिना है तो नावालिक की आत्म हत्या है आपकी उत्पीरंस से है ते मिल्टू दन्द का केस है फिर भी इसमें इतना बड़ा अन्याय कर दिया लोगों धन्वानों ने झाल झाल झाल